इस वीडियो में आपको बताऊंगा के चेस को कैसे खेला जाता है और उसके कौन-कौन से बेसिक रूल्स है इस लेसन को मैंने तीन हैसो में डिवाइड किया है चेस की गेम को समझने के लिए वीडियो को एंड तक लाजमी देखने है अपने पहले हिसे में हम देखेंगे कि कौन-कौन से पीसिज है उनके क्या नाम है और कैसे मूव कर सकते हैं तो चलें स्टार्ट करते हैं वीडियो को पहला जो पीस है वो है क्यून क्यून तमाम डायरेक्शन में मूव कर सकती है और किसी भी हाली स्केर में ये मूव कर सकती है यहां पर क्यून देखें आप तो तमाम ग्रीन हाइलाइटर स्केर में ये मूव कर सकती है और वहां पर मौझूद एनिमी के पीस को कैप्चर कर सकती है तो मैं इसको फारवर डायरेक्शन में मूव करवाऊंगा यहां पे Next is the king King भी सारी डायरेक्शन में मूव कार सकता है लेकिन सिर्फ एक स्केर ही मूव कार सकता है इस गेम में सबसे इंपॉर्टन्ट पीस किंग है इसको आपने बचाना होता है अपका यह पीस कैप्चर हो गया तो आप गेम हार जाएंगे यहां पे यह वाइट किंग सिर्फ इन ग्रीन हाईलाइटर स्केर में ही मूव कार सकता है हार डायरेक्शन में लेकिन सिर्फ एक एक स्केर Next is the bishop Bishop सिर्फ डायेगनल मूव करेगा Cross की शेप में और किसी भी हाली स्केर में मूव कर सकता है यहां पे आप देखें तो यह वाइट बेशिप है यह रायेट डायेगनल में सिर्फ मूव कर सकता है लेफ डायेगनल में अपना ही पीस आ जाता है इसलिए मूव नहीं कर सकता Next is the rook Rook हमेशन स्ट्रेट डायेक्शन में मूव करता है यह लेफ रायेट यह फारवर्ड बैकवर्ड ठीक है आप के सकते हैं प्लस की शेप में यह मूव करेगा यहां पे वाइट रूख इसको में रायेट साइड पे मूव करूँगा Knight हमेशन एल यह 7 की शेप में मूव करेगा और यह किसी भी पीस के उपर से जंप करके भी आगे अपने टारगेट स्केर में जा सकता है यहां पे आप देखें तो वाइट नाइट इन तमाम ग्रीन हाइलाइट स्केर में मूव कर सकता है और इसको में Enemy के पीस को कैप्चर करूँगा यहां पे Pan हमेशन फारवड डिरेक्शन में मूव करेगा पहली बार में आपके पास चोईस है कि आप एक स्केर मूव करवाएं या दो स्केर लेकर उसके बाद यह हमेशन एक स्केर ही फारवड मूव करेगा लेकर अगर फारवरड कोई Enemy का पीस आघिया है तो यह उसको कैप्चर नहीं कर सकता है यह हमेशन कैप्चर करेगा डाइगनल वैली साइड पे यहां पे Enemy के पीस को यह यहां पे कैप्चर करेगा और हमेशन मूव करेगा फारवड चेक की गेम को समझने के लिए इन तीन कंडिशन को समझना बहुत ही जरूरी है पहली कंडिशन है चेक, चेक में आपने एनिमी के किंग को जब गहर लेते हैं आप एनिमी के किंग को तो उस टेम आपने उसको एक जो है वार्निंग देनी होती है कि भाई यहां से इसकेप हो जाओ वरना कैप्चर हो जाओगे ठीक है तो ऐसी कंडिशन को चेक केते हैं यहां पर आप देखें तो जो वाइट क्यून है इसने ब्लैक किंग को चेक किया है ठीक है और वहां पर यह इसकेप हो गया है ब्लैक किंग नेक्स दे चेक मेट, चेक मेट, चेक की वह special condition है जिसके escape नहीं हुआ जा सकता, अगर आप enemy के king को check कर लें और वहां से escape नहीं हो सके तो ऐसी condition को checkmate करते हैं, यहां पर आप देखें तो white king जो है, इसके पास a की square है जो हाली जिसमें यह move कर सकता है, लेकर उसमें भी अगर move करे लीगल मूव नहीं बची ठीक है अगर opponent जो आपका player है उसकी बारी है लेकर उसके पास कोई भी लीगल मूव नहीं बची हाँ पे आप देखें तो जो black king है, इसके पास कोई भी लीगल मूव नहीं बची है, राइड मूव करेगा तो वहां पर root capture कर लेगा, left move करेगा, तो Q लीगल मूव कर लेगी, even तो ऐसी condition में जो chess की game है वो draw हो जाती है, अभी वो safe है, next is the castling, castling वो special condition है जिसमें कोई एक player दो बार अगठी मूव कर सकते है अपने pieces को, और वो दो pieces कौन-कौन से है, rook और king, लेकर अगर वो अपनी initial condition पे मुझूद है, और उनके दर्मयान की रोटेट कार सकते हैं, दो scary हमेशा मूव करेंगे, remember chess is a game played less with the pieces and great with the mind, जितनी जाद आप practice करेंगे उतने अच्छे player आप बनेंगे, वाली वीडियो तो just beginners के लिए थी, मैंने next video बनाई हुई है, आपके लिए कि आप chess की game को बहुत असानी से कैसे जीतेंगे, link video का मेने description में देद यह है, कि अब सिर्फ 3 moves में आपने chess की game को जीतना है, तो लाजमी मेरी video देखे, I hope you like this video and don't forget to subscribe my youtube channel, thanks for watching.